Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम waaree renewables share के लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि अभी फ़िलहाल में जो इसकी कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग इसके नेक्स्ट टारगेट क्या रहने वाले हैं और कल के दिन हमें इसमें कैसा रिस्पांस देखने को मिलेगा। तो चलिए आज की डिटेल की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखिए waaree renewables आज के दिन दो हज़ार आठ रुपये पर ट्रेड कर रहा है और लास्ट इसके ट्रेडिंग डे के रिटर्न की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखिए लास्ट ट्रेडिंग डे में हमें यहाँ पर लगभग आधे परसेंट का लोअर सर्किट हमें देखने को मिला है। चलिए मैं थोड़ी सी एक्स्ट्रा डिटेल अगर मैं आपको इसमें बताऊं तो आप यहाँ पर देखिए मैं यहाँ लास्ट थ्री मंथ का यहाँ पर ओपन कर देता हूँ, सॉरी लास्ट वन मंथ का कर देता हूँ चार्ट। और उसके बाद दोस्तों क्या है कि जैसे कि मैंने चार पाँच दिन पहले एक वीडियो बनाया था, वो वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर लगभग मैंने यहाँ पर बताया था कि ये जो शेयर है यहाँ पर देखिए लगभग दो हज़ार पैंसठ के लगभग यहाँ पर था। उस टाइम मैंने उस वीडियो में कहा, कहा था कि कल के दिन हमें इसमें पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर इस शेयर ने पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट हमें इसमें देखने को मिला था। उसके बाद उसके अगले दिन के वीडियो में मैंने बताया था कि यहाँ पर हमें सर्किट खुलता हुआ देखने को मिलता है, आ, मिल सकता है, शायद ही हमें इसमें अपर नेक्स्ट डे पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिलेगा। थोड़े बहुत चांस है कि हमें यहाँ से सर्किट खुलता हुआ देखने को मिल सकता है। तो उसके बाद आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमें सर्किट खुलता हुआ देखने को मिला था। उसके बाद फिर से यहाँ पर कंसोलिडेट किया था और यहाँ पर मैंने कहा था कि यहाँ पर हमें थोड़ा बहुत अपर सर्किट देखने को मिलेगा, लेकिन ये कंसोलिडेशन मोड में ही हमें देखने को मिलेगा। तो सिमिलर ही रही थी कहानी। और यहाँ पर मुझे कमेंट आए थे कि भाई ये शेयर यहाँ से कितना नीचे जाएगा, तो यहाँ पर मैंने ये भी कहा था, जैसे कि बार बार मैं बोल रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर भी मैंने कहा था कि ये दो हज़ार का जो इसका सपोर्ट है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से नीचे नहीं जाएगा। ज़्यादातर चांस यही है कि हमें इसमें यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिल सकता है, लेकिन या फिर नॉर्मल कंसोलिडेशन देखने को मिलता है, यहाँ पर नीचे नहीं जाएगा। तो वही सिमिलर ही इसकी जो पैटर्न लैंग्वेज है वो चलती हुई हमें देखने को मिल रही है। और लास्ट पाँच दिन से आप देखेंगे, पाँच से छः दिन से, तो ये जो शेयर है ये एक ही रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पर आप देखिए एक ही रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है, ना तो ज़्यादा ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। थोड़ी सी हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है कहीं कहीं, तो फिर से दूसरे दिन वापस से थोड़ा सा अपर साइड देखने को मिलता है, फिर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है। तो नॉर्मल पाँच से छः सात दिन से ये हमें कंसोलिडेशन मोड में ही देखने को मिल रहा है। तो अब क्या है कि आप सभी के ये फिलहाल में कंडीशन, सॉरी दिमाग में क्वेश्चन होगा कि भाई अब जो कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें क्या करें कि भाई अगर हाँ ये दो हज़ार पर है तो हम यहाँ से इसको बाई करेंगे तो ये शेयर पता नहीं नीचे चला जाएगा, तो इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट है दो हज़ार को अगर क्रॉस कर लेता है तो इसका नेक्स्ट सपोर्ट हमें यहाँ पर सत्रह सौ, सत्रह सौ नब्बे के लगभग यहाँ पर देखने को मिलता है, तो हमारा लॉस हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर क्या है कि इसका जो दो हज़ार का जो सपोर्ट है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ऐसा नहीं है कि नॉर्मल सपोर्ट है, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और इतने दिन से कंसोलिडेट कर रहा है और फिर भी हमें लोअर सर्किट देखने को नहीं मिला है। यानी कि बहुत सारे इन्वेस्टर्स को waaree पर ट्रस्ट है कि भाई ये शेयर यहाँ से हमें प्रॉफिट देने दे सकता है, यहाँ से बाउंस बैक करेगा, तो वही नॉर्मली है। लेकिन क्या है कि पाँच सात दिन इसमें हो चुके हैं लेकिन अभी तक इसने बाउंस बैक नहीं किया है या फिर हमें दो चार नॉन स्टॉप अपर सर्किट देखने नहीं मिले हैं, उसकी वजह से कल के दिन हमें इसमें थोड़ा सा पैनिक हमें देखने को मिल सकता है। और तो पैनिक की वजह से हमें तीन या दो तीन परसेंट का लोअर सर्किट भी देखने को मिल सकता है, ज़्यादातर चांस यही है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर इस शेयर ने 2000 का जो स्ट्रॉन्ग अपर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसको अगर इसने ब्रेक कर दिया तो हमें ये 1700 तक जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। लेकिन कल के दिन ये भी चांस है कि भाई ये 2000 से फिर से बाउंस बैक कर दे और यहाँ से धीरे धीरे अब क्या है कि इसके जो क्वार्टर वन के रिजल्ट है उसकी डेट धीरे धीरे अनाउंस होने वाली है। डेट अनाउंसमेंट होने से पहले अगर ये कंपनी की तरफ से कोई ऑर्डर न्यूज़, कोई बड़े फंड हाउस ने बाइंग किया है, ऐसी कोई न्यूज़ या फिर किसी भी तरह की कोई एक स्प्लिट की न्यूज़, एक भी पॉजिटिव पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल गई अगर दो चार दिन में, तो ये strong non stop upper circuit में हमें जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर हमें दो चार दिन में आ, कोई भी न्यूज़ हमें देखने को नहीं मिली तो हमें ये लोअर सर्किट में जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो अब आपको क्या करना है, जैसे कि मैं आपकी जगह होता तो मैं यहाँ पर थोड़ा बहुत यहाँ पर ऐड कर लेता, जैसे कि अभी काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पर हमें यहाँ डिस्काउंट देखने को मिला है, लगभग पच्चीस तीस से पैंतीस तीस परसेंट के लगभग हमें यहाँ पर 52 वीक हाई से डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप क्या कीजिए, थोड़ा बहुत मैं आपकी जगह होता तो यहाँ पर थोड़ा बहुत ऐड करता, उसके बाद अगर ये अप ऊपर चला जाता तो हमें प्रॉफिट होता, वो तो अच्छी बात है। और यहाँ से अगर ये नीचे आ जाता, इस दो हज़ार के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को भी अगर ये ब्रेक कर देता और नीचे आता तो यहाँ सत्रह सौ का इसका डबल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ऐसी बात नहीं कि नॉर्मल स्ट्रॉन्ग नॉर्मल सपोर्ट है, सत्रह सौ वाला भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। तो यहाँ तक ये शेयर जाएगा अगर, तो यहाँ पर भी हमें ऐड करना है। उसके बाद ये शेयर सत्रह सौ से तो किसी भी हाल में नीचे नहीं जाएगा, ये तो कंफर्म है, सत्रह सौ से नीचे ये शेयर नहीं जाएगा। तो आप यहाँ पर कल के दिन ऐड कर सकते हैं और अगर नीचे चला गया तो आपको यहाँ सत्रह सौ तक भी आपका थोड़ा बहुत ऐड करना है, एवरेज करना है। लेकिन ज़्यादातर चांस यही है कि कल के दिन हमें इसमें बाउंस बैक देखने को मिलेगा और इसमें हमें दो से तीन परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो इसके बाद भी दोस्तों आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएगा और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।